का है तु क्या है यहां क्यों आए है स्भील का कारण क्या है मुझे शीक्रता से उगत करो मां चारी काही जनकी तुनाए यही कारण मही को सब आए राए बदवन इन स्रमस्त निर्पालों की उपस्थिक का इस भील भार का एक मार को खारण आए जो अजिगव था दूरुशंकर्यता था महाशक्ति प्रलयंकर्यता जिसमें अब तक धी छिपी हुई भीषण तैत्यों की भप्य हाग भीषण सीता वैवाहिद संसकार्था वही मेरे चनलक्छड में सीता अनन में थी भश्तन में त्रीडे दावा हुआ नीचे देखा तो धन उठाई तीन हा मिकार तो धन जब मैंने सत्य द्रीश लखा तब मेरा अनुट विचार बना जोड़ा वह ही अच्छा होगा जोड़े घंजल के प्रकार अल्दिम दिन अची कर तूट गळा जत इसी लिए ये भीड़ भार पती ती सीता वैवाहिकू सन्सकार भगवान शुकाई दो भागों में विगटित हो गया हमारी प्रतिक्या पूल हो गया थिर अनत निहारी देखे चाको खंड महिडारे ला क्या प्रांबामा पर्वति का पुजनी पात्र भगवान शंकर का प्रम प्रियाई धजगो ब्रमर्शी दधीच का स्थिश मारक आर्या वर्त का गोरो भिया गनेश का प्रिय धनुष अजगो घंडित हो गया जिस माहत्मा ने जनहित में अपनी अस्थियों का दान किया तुमारे ग्वारा प्यारे पिनाख हमारे गुरुदेव भगवान शिव ने त्रिपुरा दिदेख्यों का दलन किया था तब पुर अविश्व तुम्हारी जैजिकार कर रहा था मैया के बार बार मना करने पर भी हमारे गुर्देव भगवान शुब ने तुम्हें जनक के पुर्वज देवरात को दे दिया जनक के वन्श में तु इसकी पूज़ा होती रही लेकिन आज श्वारती जनक ने धिकार कर दिया अंदरमर्ष के स्थदान का तुम्हें क्या कहूंगा जिस समय मेरे गुर्देव भगवान शुब ने तुम्हें जनक के पुर्वज दिवरात को दिया था तो मेरी मा बार बार कह रही थी कि ये संसार बहुत स्वारती है बहुत स्वारती है ये संसार संसार में रहने वाले व्यक्त का व्यक्त से प्रेम तभी तक रहता है जब तक संसार में व्यक्त का व्यक्त से स्वारत रहता है और जब स्वार्थ समात को हो जाता है तो संसार की ये रीती है कि लोग एक दूसरे के प्रति प्रेम करना भी समात कर देते हैं प्यरे पिनाग समात कर देते हैं समात कर देते हैं हुम कुछ कह न गए गुरु के पिनाग मैं फूट फूट कर क्यारूं ये विखर गई हैं जो लड़िया इनको मैं कैसे हाई पिनों अजिदा तुमने जाना होगा धन खंदन हार मनश्री को अजिदो तुमने देखा होगा उस नर के हरी ये शश्री को बोलो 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 प्यारे पिनाग तुम हुए धरासाई कैसे तुम पर रक्षत था शुरुमंदल आनवे विर्शाई कैसे आज जगो खंदलख कर के रदय पतता वारा तूटने के पूर्व तुमने क्यों नहीं मुझे को पुपार आज भारत भोमे पर नहीं आश्य पम्हें चा गया आरि मान वक्ष पर है यहां गोल उवद्ज्र चला गया आशा कमली ने पर दुषार बात क्यों धाया गया राम जोतित रदय में क्यों प्रलय घन छाया गया आज मान वता भखक कर रोपडी बनने सहारा तूटने के पूर्व तुमने हां क्यों नही मुझे को पुकारा अज गोतून तूटा भूटा यह भाक की हमारा हाय अज गोतून तूटा भूटा इस जगता सहारा है हाई किस निर्दईी ने तुम पर लगा तरहाथ शुभारत के भविश्य को न किंचित विचारा है चट की चट पाने क्यों गिरिवर महें अंध्र की अवस्य ही हुआ होगा रभ ये फीर्षन करा रहा है सूरिय चंद अवनी पर गिरिग्यों नहीं गए प्रदे मच जाती किन्तु धराने धैर धारा है प्राण प्यारे मापाडवती के रदे दुलारे ये दुरगती हो गई तुभारी ये दुरगती हो गई तुभारी हा ओरन तुन ने मुझे पुकारा क्या मुझे पर विश्वाश नहीं था पहले भी जल था जीवन था धर्दी थी अंबर नंदन था ज्यान शक्ति वैभव कंचन था वाल ही परत्र पुरुतेन था तुमसे पहले भी पदजर था हाँ पर हस्ता मधुमास नहीं था क्या मुझे पर विश्वाश नहीं था अरे मित्र नित्र नित्र तुभारे ना रहने की इन आखों में तिन के साथर के क्या हम केवल कहने को थे सेवत मित्र हितैशी घर के क्या हम केवल कहने को थे सेवत मित्र हितैशी घर के लेने को पदगा मैं लूँगा यह शक्त न कोई रोख सकेगी यह शक्त न कोई रोख सकेगी पर अंतर मन में यह जॉाला रह रहत करते ही तहएगी देरी तोल गया तन तेरा और मैं तेरे पाश नहीं था क्या मुझ पर विस्वास नहीं था क्या मुझे पर विश्वास मही था महानशोक, महानशोक, महानशोक आप मेरी सिवोली बचने कठोरा कहुँ जड़े जनक जन शिकाये तोरा करने प्लुष्को करो करके मान करेchu हो मान करेhö हो हो और हो walॉ भीकल, मुर कि ऐसी का कि इसद्क आगना, नह राच, भीटर्बंस कि आ मैं आप मेर जएमष हम आओ. एस दिल ज़ाच को आत्स हमाच, भी नु ए斯 Skills जग जात्स मनि मैं गुर पंगनुड़ पुटिलभू हरसे पडमाहि मन पच्छतार सीय महतारी दिद अब सबरी बात बिगारी भ्रगुपति करी सुभावत तुनितीता अरग निमेत कलब समभीता सभय पिलो के लोगतं जान जान की भीरू रदय नहरत विशाद कच बोले स्री लगुभी धियर पुजिवर भगवान सिरु के इस पामन पुनीत आयुध का खंडन करने वाला कोई आपका एक दासे ही होगा यह नाद जिसने रैसा अकुरा धो किया वह दास आपका ही होगा जिसने रैसा जो कृपा पात्र है इन गुरुओं का वह चुप कैसे रह सकूता है जिन पर है प्रिपा इन ग्रामणों की यह कार वही कर सकता है जिस पर है प्रिपा नाथ संभ धन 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 खारा वही जो इक दास तुम्हारा नाथ संभ धन तहना इस दास के लिए आपका चाज़ा राम तुम्रहिश् कोई शैली का प्रियोग कर रहे हो तुमने कहा नाक संभ धन भंज नहारा हुई है को एक दास तुभारा अबारे समक्षे कहने आये हो कि भगवान शिव के धनुष का खंडन करने वाला आपका कोई एक दास होगा और आम तुमने विचार नहीं किया प्ला भगवान शिव के धनुष को तोडने वाला और मेरा दास कैसे हो सकता है सबकाई प्रिय सेवक स्नीती मोरे अधिक दास पर प्रिती धनुष तोडने वाला दास क्या वो तो सेवक भी कहलाने का अधिकारी नहीं है सेवक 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 जो करे सीवक आई आरी करनी करे करिये लरा सेवक का धर्म बड़ा ही कठोर और योगियों के लिए अगन्य हुआ करता है राम जिसने भड़वान शिव के धनुष को तोड़ा है विगटित किया है धन्स तोड़ने वाला मेरा दास नहीं बल्कि मेरा सत्रु है और कैसा सत्रु है सुना हु राम जैसी वधनुपोरा सहसबाव समसोरिकुमोरा ताकुच कुलभुशन राम रागो जिसने दिवकवान शिव के परंपनी आयुध अज़गो का खंडन किया है तो धन्स तोड़ने वाला सहस्त्रबाव अर्जुन के समाग मेरा सत्रु है उसके समाग मेरा रिकु है और उसके लिए मेरा एक नर्देश भी है हनुस तोड़ने वाला समाग से पृठक हो जाए पृठक हो जाए अन्था मेरे द्वारा समस्त्रा जाकर दंड़िक किये जाएंगे ये मेरा उद्धोश है सुनी मुनी बच्चन लखन मुद्ध काने बोले परशु धरिये अपमाने लीला कात्रम कमद्ध करेंगे सुना आप रोगों आप धनुष्ट तोड़ने वाले के व्योद में महत्मा प्रसाम्ज की यहां घोशा हो जई यही शिवधन तोड़ा सहज बाहु संसोरिक मौला सोग बिगाओ की हाई समाजा न तमारे जही है सब राजा धनुष्ट तोड़ने वाला महत्मा प्रस्वान्जी का शत्र है और वहां असको बिगाए समाज से एलब हो जाए जर्द हनुष्ट तोड़ने वाले को समाज से नहीं किया गया उसका अलगाव नहीं हुआ उसको समाज से ठक नहीं किया गया इनकी गोष्णा है इनक मारे जीने सब सारे राड़ा माले जाए जी जूही इन्होंने यहां गोष्णा किया तो मिरा ध्यान इन राजाओं से हट करके शिधा इनकी और त्यंद्रित हो गया और मैं इनके सब्दों की एक मिमांसा करने लगा तो मुझको एक समीशी उत्तर मिला मैं बिशार यहां करने लगा कि अध्यासों नाम अतस्मिन तड़ गुद्जी आप जैसा आपने कभी बिशार किया है कि यह जो जीव को किष्ट होता है जिस कारण से कंस्त होता है कि किसी के समें हो जाने पर और किकी पर प्रा किसी के पूब सता है ये जो सोख, मोज, प्रोज आज बतारों की तक होती है क्या किसी के नश्ट हो जाने पर क्या किसी के तूप से आने पर क्या किसी के समाब तो हो जाने पर होती है अरे ना कभी सूची इसमें विशाद करिएगा किसी के नश्ट हो जाने पर किसी के तूप जाने पर किसी के स्वावत हो जाने पर जीव को कश्ट नहीं हो सकता है जब कश्ट क्यों होता है किस कारण से होता है जब हम मन का अपने तादात संसार में इस्ठापित कर लेते हैं मन को संसार से जोड लेते हैं मन को संसार से सम्मधित कर लेते हैं तो हमको कष्ट होने लगता है और किसी मन को जब हम परमात्मा से जोड़ लेते हैं परमात्मा से तादात्म कर लेते हैं तो हम उशी छल कष्ट से मुद्ध हो जाते हैं और सुप्व उप्लत हो जाते हैं तो मैं भिशार करने लगा कि आप जैसा प्रमुनिष्ट महात्मा, आप जैसा ग्यान निष्ट महात्मा, आप जैसा आत्मुनिष्ट महात्मा, जिसने अहं प्रमुनिष्ट महात्मा जिसने अहं प्रमुनिष्ट महात्मा जिसने अहं प्रमुनिष्ट महात्मा जिसने अहं प् सभाध कर लिया है वहारी समझ में आना क्यों कि मननें नाम कानप बंध म Edwards में मैं हो और मन को संसारती हैं संसार से हं संसार से जोड़ते हैं तो इसी को हम तरहिके देवाण दी लगाएं अज होता है अधियाता है माया से अध्यावित हो जाता कहीं माया से युक्त हो जाता है अज्या से युक्त हो जाता है तो माया के कारण इस अनित्य संतार को भी हम नित्य मानने लगते हैं इस असत्य संतार को भी हम संत्य मानने लगते हैं इस अनात्म संतार में भी आत्म दर्षन करने लगते हैं क्यों क्यों चुब कि माया की एक सक्षी है जिए जाते हैं तो इस अनात्र संसार को और वे ववहारिक सक्ता और प्रद्वासिक सक्ता और प्रद्वासिक सक्ता हम उसे कहते हैं जो संसार ने घ़र चाहर के और उसको सत्य मान लेते हैं और जाक्रता वस्था होने के बाद हम उसके सत्य को जान लेते हैं इसी तरह इसको प्रत्भासिक सत्य कहते हैं और परिमार्थिक बिरुहारिक सत्य ना तो किसी से और न ही वाधिथ होने का वह होता है जब हम पर्मार्थिक सक्ता सद्ध सक्षिदान है इसित थे होते हैं तो संसार हमको असत्य दिखाई रिष्ट हो जाता है कि प्रमंवस्य जगन मिठ्या इस और राम सहथ राव-संतुर 59ya AG Eso लेकिन क्रोब का कारण क्या मात्र हरुष्प का पूछ जाना है तो हमने तो महराज बहुत बोड़ा रेखे और जब बहुत बोड़े थे तब आपके दर्सन नहीं हुए और यहां बहुत नहीं एक पूटा है कि दर्सन की बात कुन करें यहां तो यह दर्सन बहुत बाच आलू है इसको बंद करें और प्रिदर्शन करें क्या जह धनतर मुंता इसके प्रती जुआब का अमामत तो है लगाओ है उसका हेद उसका कारण क्या है जन्ना चाहते ही तही कहें उसका है उसका अठारण क्या है राजकबार शुनित्रण लक्षुमर जब मैंने राजा जनक से पूछा को जड़ जनक धनुष के तोरा धनुष किसने तोरा है तो राजा जनक डर के कारण मोन हो गया राजा जनक में कोई उत्तर नहीं दिया तुमारे भाई राम ने साहस का परिचे देते हुए कहा नाथ शंभु धन भंज निहारा होई क्यों एक दास तुमारा ये नाथ भगवान श्यू के धन उसको तोड़ने वाला आपका कोई एक दास होगा आये सुकाह कही एकिन मोही क्या ज्या है आप मुझे से क्यों नहीं कहते तो मैंने तुमारी भाईया की वानी को जब सुना तो सुनने पर ये विचार किया एक रिश्यवानी में वाक्षल ह वाक्षात्री है क्योंकि भाईया में कहा हुई है को एक दास तुमारा कोई एक दास होगा कोई एक दास होगा अनिश्चे वाची सर्वनाम का प्रयोग तुमारे भाईया में किया होई है क्यों क्यों अनिश्चयात्म सर्वनाम है और इसका प्रयोग तुमारे भाईया के द जानने के लिए मैंने रूप का मात्यम बनाया बेग दिखाओ सिकरता से दिखाओ लेकिन नाम और रूप के बदले तुमारे भाईया ने संबंद का उत्तर दिया तो यह है कोई एक दास नाम और रूप के पुष्ण पर तुमारे भाईया ने संबंद का उत्तर दिया जिससे हमें संतुष्टी नहीं मिले तो मैंने कहा सेवक सोज करे सिवकाई अरी करनी करी करिय लजाइ सेवक वो है कि सेवा का कारे करे शत्रुता की करनी करने पर तो लराई ही परिणाम में बचती है सुनुह राम जही शिव धन तोरा राम जिसने भी भगवान शिव के धनश को तोड़ा है सहस बाहु समसोर इपमोरा वो सहस्क्रा बाहु अर्जुन के समानवारा शुत्र है सो बिलगाव वो अलग हो जाए विहाई समाजा समाज को छोड़ कर अन्यथा न तुमारे जही है सब राजा नहीं तो सब राजा बारे जाएंगे ये हमारा प्रस्तुति करण तुमारे भाई के प्रतित्मा अगर तुम खड़े हुए तो तुमने कहा कि परश्राम जी जीव को कश्ट तब होता है जब वो हो अपना मन संसार से जोड़ लेता है तादाप जब संसार से इस्थातिक कर लेता है अपने मन को जब संसार से जोड़ लेता है तो उसको कश्ट होता है क्या किसी के दूट जाने पर कश्ट होता है क्या किसी के सवाप्त हो जाने पर कश्ट होता है लक्षमन ने कहा नहीं तूट जाने पर नहीं नश्ट होने पर नहीं मरने पर नहीं हाने पर नहीं कष्ट कब होता है जब हम अपने मन को संसार से जोड लेते हैं तब कष्ट होता है लेकिन यहाँ पर एक बात विचार नहीं है राजकुमार मैंने अपने मन को संसार से नहीं अपितुशिव से जोड़ा ये धनुष संसारिक नहीं है या ये कहे था ये धनुष संसारिक नहीं था किसका था भगवान शिव का और एक बात तुमारी पूरी प्रस्तुती का उत्तर हम दो बिंदूओं में दो शब्दों में देना चाहते हैं ताकि वारता में सरस्ता बनी रहे और छोटी छोटी बातों में हमारे और तुमारे बीच में वारता हो ना बड़े सोक्ष्म बात जो है बल्कि शिव के कारण धनुष है संसार की किसी वस्त के नष्ट हो जाने पर मेरा कुरोध नहीं है सांसारिक वस्तु के समाप्त हो जाने पर मेरा क्रोध नहीं है भलकि भगवान शिव के धनुस के तोड़े जाने पर मेरा क्रोध है और शिव सांसारिक नहीं है शिव सांसारिक नहीं है निरवान रूपन विभुम व्यापकन ब्रह्मगे दस्ष्वरूपन शिव शांशारिक नहीं अच्छा एक तथ भी प्रभाणवी सास्तर में मिलता है धनुष भी सांशारिक नहीं था इदम धनुर वरं दिव्यं इदम यह धनुर वरं स्रेश्ठ धनुष दिव्यं दिव्यमाने अलवकिक अच्छा यह अलवकिक क्यों था? तो शिवका होने के कारण हम इसको सांसारिक नहीं कह सकते क्योंकि शिवका था तो धनुस के तूटने पर क्रोध नहीं है पूरी बार अगर मैं कहूं तो एक उत्तर एक वाक्त में ये प्राक्त होता है कि धनुस के तूटने पर क्रोध परशुराम को नहीं है पल्कि शिव धनुस के टूतने पर परशुराम को प्रोग है धनुस के टूतने में और शिव धनुस के टूतने में अंतर है और देखिए प्रवान भी तुम्हारे इंपठ्ष से मिल रहा है क्या कहा तुमने बहु धनुही तोरी लरिकाई कदो हुना कब हुना क्यों कब हुना क्योंकि वो श्योकी नहीं थी संसारिक थी तो जो संसारिक थी उनके तोरे गाने पर किसी भी प्रकार का कोई प्रोध नहीं हुआ क्यों कि बहुत करता है यह तो तुमारी बात ही हमारे मंदन कर रही है कि बहुत संसार के और हुए है या संसारी कुबस्तु का विनाश वा जब भुद धन्रियों का विनाश थी तो परसुराम ने क्रोध नहीं किया लेकिन एक धनुस के तोड़े जाने पर परसुराम क्रोध कर रहे हैं क्यों? क्योंकि ये धनुस तांसारिक नहीं था इदम धनुर वरम तो सिव से धनुस है ना कि धनुस से सिव है प्रेम तो शिव के चरणों में है स्था तो शिव के चरणों में है मैंने ये नहीं कहा सुनो राम जेहिं मम धन तोरा मैंने ये नहीं कहा कि राम जिसने मेरे धन उसको तोरा है वो मेरा सत्रू है मैंने ये कहा कि राम जिसने शिव के धन उसको तोरा है वो मेरा सत्रू है और शिव जी मेरे गुर्देव है और गुरु वस्तु के प्रतिश्ष को सरद्धाव होती है इसलिए राजकुमार पुनर विचार की आवश्यक्ता है तुमने कहा कि परसुराम जी महराज बहु धनवी दोरी लरिकाई कबहु ना सरिस इसलिए उसका भी उत्तर मैंने इसी में सरद्धिया अंतिम और प्रतिविंदू यही धनव्परम ममता के ही है तू ममता में आसक्ति का समन्वय है प्रेम और आसक्ति का समन्वया पक्स रूप जो होता है वो ममता होता है इस धनुष के प्रति हमारी ममता नहीं, हमारा ममत तो शिव के प्रति है, और शिव के आयुद का खंडन हुआ, तोड़ा गया, इसलिए इस धनुष के तूटने के प्रति, हमारा विरोध, तोड़ने वाले के प्रति ग्यापी थो रहा है, अस्तु रेंडिक बालक कालवश, ब पुटा सभख सुच और कठा रसित लोग बैठेंगे विचार करिएगा और लंबी बारता नहीं करता वर शोड़ी दिन्मूने मैं आपको उस्तर किये दे रहा हूं मैंने आपसे एक सब्दात को दिया था मैंने कहा था आपके आपका जो धनुष के पती लगाओ है धनुष के पती जो आपका संबंद है तो वो धनुष के पती या संतारिक पराथों के पती संतारिक वश्तों के पती जब हम संबंद को बनाते हैं तो इसको वैदिक पुमान्य करना जैसे आपका कोई पुत्र है और आपके पुत्र को कोई कश्क दे रहा है या उसको कोई मार रहा है तो मारा को जा रहा है आपका पुत्र मारा जा रहा है मार पुत्र को फ्र नहीं है लेकिन कश्क पुसको हो रहा है कश्क आपको हो रहा है क्यों हो रहा है किस कारण से हो रहा है उचर्श की आपको आप कहने हो कि साथ वाव संसो शिव शिव जैसे वका है किसका है तो अन्याई की आर्मी जब अन्याई पलता है तो अन्याई भी न्याई वेशा पकी तो आपने कहा कि शिव धान तोड़ा अलाज कुँमार कि जैस अन्याई के कारण है शिव धान इसके कारण नहीं है कारण के उत्पत्य हमको आपको आपको बात सोचार के लिए कि धनुस के कारण नहीं है शिव के कारण हनुसा है यह संसार के कारण परमातमा नहीं है परमातमा के कारण संसार है सब्लों कारण का नहीं है क्रहें कि ऑडिकर्मातमा परकर्ट प्र shaking निल न्रीदे निलि台 चाहे वो धनुस हो चाहे संसार का तारी हो परमात्मा चाहे जर्म लेता है परमात्मा चाहे घर्ण हो सकता है तो जो कारण से कारण की हो रही है कि समुन में सा ले हैे मूल में कारण है जहींसिव धंतोरा क्याय तो रा भर्मान संकर के घरनुस को तोड़े तोरा तो जब भर्वान संकर का है परमातमा का है ये संसार और इसे संसार को परमातमा कहे रहे हैं कि जो प्ता है उसकता से प्रेम नहीं करना आसकी नहीं करना क्योंकि ये संसरती सूल मूल प्रदनाना और सकल शोप दायक अध्माना अफ्ताते करें प्रपानी भी तूरी अफ्सेवक पर ममता अत्रूरी संसार क्या है संसार किसे कहते हैं क्या है पराज के नश्ड हो जाने पर जो प्रोग हो रहा है आपको संसारी को स्कुन के काण मेरे कहने का अर्थ यह है जितके भी भगवान से है संसार सब कुछ है रिग्वे कहें पर कहता है जितना भी जो कुछ भी आपको दिखाई लेता है संसार में सब्सक्राइब काई परमाल है और परमाल से महत्तन काई तक आपको जो कुछ भी दिखाई लेता है जो कुछ भी देखने सुनने समझने में आ रहा है और एक आपने बोला है आपने कहा है विभूसा पाहर भर्मान सेंटर कैसे हैं विभूसा यानी संकूर पराथों में संकूर वोस्तों में व्यापक हैं तो जो व्यापक है संतार में उसको एपिगत किसी के तूप जाने पर आपका यह जो क्रोल हो रहा है यह अध्यास के कारण, अध्यारोप के कारण हो रहा है, चोंकि यह माया की सक्ती से जीन जबाक्षादित हो जाता है, आवर्ण सक्ती है एक, तो एक ही इस्थान पर पड़ी हुई वस्तो उसको अलग दिखाई देती है, जैसे हम रास्ते में जा रहे हैं, पड़ी रस्ती है, तो रस्ती नहीं हमको सब्प्रती तो होता है अध्यले में, रजक्ती तीप महाभास जीन, जथा वहां उतरवारी, तो आशब्ध्रम, आइका भ्रम कम भिचता है, जब पर परमात्मा की शिपा होती है जीव पर, जब जीव आवर्ण हमाया का जीव से जब हड जाएगा, त को पतिष्ट करने क्या हो शकता है, जब कुछ इस्थिर हो जाएगी, इस सिर्प्रगत्स का भाता समाधित के स्वाज की शिप्रभास है, सिमास है, तो जब प्रग्य योगिल हो जाता है, इस्थिर मुद्धी हो जाती है, तो फिर वो, ना तो किसी के प्रूद जाने पर शो तुमने कहा कि यदि आपके पुत्र को कोई दंडित करें या कोई मारे कष्ट दे तुप्र के दंडित करने पर बादे पुत्र मारा जा रहा है तो दंड पेटे को मिल रहा है लेकिन कष्ट पिता को हो रहा है इसका कारण क्या है इसका कारण्स इक्षक्ड तुमने दिया वेदान्द का अध्यास गलब पहचान का मामला है ना गलब पहचान अभ्यास तो एक फिर मैं उसकी पुनराद पर करूंगा यह कुछ बाते हैं हमारी तुमने कहीं और एक वाक्त में मैंने उत्पर देने का प्रयास किया था उसकी अगृत्ति भी तुमने की हमने कहा कि सिव स ना कि धनुस से सिव है हमने कहा वारा क्रोध है वो शित धनुस के तोड़े जाने पर है और सिव धनुस को हम सांसा नहीं कह सकते ऐसमात नहीं कहीं थी उस ठोड़ा सा हम चाएड़ा यह कि उवारी आर से کछ कि अपक graduates कि सिव धनुष जो है श्रेष्ट धनुष और कैसा है दिभ्यम मैंने कहा रिभगवान श्र्रीव का है कश्ट देने वाला है संसार देखिये संसार में और संसार में अंतर है संसार को कहीं भी धित्य नहीं कहा गया लेकिन धनुष के लिए धित्य शब्द का प्रयोग हुआ पिना कहस्ताय सनातनाय दिप्याय देवाय धिगंबराय तुश्मय यकाराय नमह शिवाय पिना कहस्ताय जो पिना कहस्ताय है तुमने काँ कि कारण के बिना कारे की उत्पत्य कहीं हो तो वाद बताईए कारण के बिना कारे की उत्पत्य नहीं हो सकती है और कारण सिर्धनुष का तूटना है और सिर्धनुष सांसारिक नहीं है इसका उत्तर तुमने पूर्वने ही कर दिया इसलिए इस बिंद पर भी तुम्हा जोड़ा चिंतन करना चाहिए लेकि तुमने नहीं किया कोई बात नहीं इतन धनर वरम दखिए नदियां सभी है सब नदियों का महत्व संसार में है शिंद का है, कावेली का है, गंगा का है, यमुना का है, सरशुती का है, राप्ती का है, गोदावरी का है नदियों का अपना एक विसेस महत्व है, सब नदियां है लेकिन सब नदियों के गंगा का जो महत्व है वो एक वशिष्ट है सभी बगवान के हैं लेकिन सब भगवान के होने के बाद भी कुछ विसे सुरूप से परमात्मा के हैं इसी लिए वुझ्य के उनको में ये कह करके नहीं काल सकते हैं कि अरे ये संसारिक है और ये संसर्थ मूल शूर पुरदनाना सकल दोग सोग दायद हम इसके अंतरगत धनुस को नहीं रख सकते क्यों यदा भीता धनुर विद्या मत्ता परश धालना तदा कश्वई मयादत्तम धनुषोत्र पुर्दाहकन ऐसा विशाल धनुष जो भगवान शिव के हाथों में सुशुभित होता रहा अएसा धनुष जिसके लिए कहा गया इने दे धनुषी स्रेष्ठे धिद्ये लोकाज पूजिते द्धे बलवती मुख्य सुप्रते विश्व करमणा जिसके लिए कहा गया इदन धनुर वरं धिद्यम संस्प्रिया निय पानिना जिसके लिए कहा गया इदन धनुर वरं को कह करके और पाल दे हैं ये लक्षमर का चरिक तो हो सकता है लेकिन परसुराम का नहीं है बगवान शिव के धनस को हमके दन ये कह करके ताल देगी अरे वो तो समसारिक था उसके तूट जाने पर कैसा प्रोद कैसा हम हो है कैसा लूग ये कहे कर हम नहीं निकल सकते नहीं प्रश्रान के लिए शिव धनुष के वन एक वस्त नहीं है हम शिव धनुष को वस्त नहीं कह सकते इस पर भी आप चिंतन करें शिव धनुष को हम वस्त नहीं कह सकते यह महत्मा क्रशाश के पुत्र है और यह महत्मा क्रशाश के पुत्र कैसे पुत्र है जो दिव पुत्र है तोड़ने वाले ने धनुष को तोड़ दिया तुमारी दृष्ट में धनुष तोड़ने वाला महिमा मन्दित है तुमारी दृष्ट में धनुष तोड़ने वाला महिमा बान है तुमारी दृष्ट में धनुष तोड़ने वाला प्रसंसमिय है तुमारी दृष्ट में धनुष तोड़ने वाला स्रिष्टतम है लेकिन मेरे लिए दोश्रिव वस्तु ही स्रिष्टतम है अचार कहते हैं तो गुरु वस्तु के प्रति गुरु हाथों में शुशोभित रहने वाली वस्तु के प्रति हम केवल ऐसी मानता बनाने की ये संसारी की सामान वस्तु है तो ऐसा मानना भी शुश के लिए पाफ है ऐसा मानना भी शुश के लिए अपराद है ऐसा मानना भी शुश का करतव्यों नहीं है ये शुश का दाइल्टु नहीं है और मैं भगवान शुव का सिश्यू हूँ और भगवान शुव के सिश्यू होने के कारण मैंने कहा सुन हु तो हम इसको किलबर यह नहीं कह सकते कि राजकुमार यह संसारिक सामान नवस्तु है ऐसा कहकर हम शिवधन उसके महिमा को कम नहीं कर सकते गदा नहीं सकते इसलिए मैंने कहा जे शिवधन तोरा सहे स्वाव संसोरिक मोरा अपनत को है लेकिन वो अपनत तुभी स्रथा के रूप में है वो अपनत तुभी समरपड के रूप में है वो अपनत तुभी शिव सेवा के रूप में है जैसे तुम अपनी सेवा को धनुष तोड़ने वाले क के पूकि सेवा भाव को हमारे विरोध में लेकर के प्रस्तुज़ कर रहे हो इसी पर ऐसे धनुष के तोड़े जाने पर सिर्व सेवा को नहीं धनुष तोड़ने वाले के विरोध में ग्यातिक करके बस्तुप कर लागा आई यही भाव है उसका जैसे तुम कह रहे हो सुनी मुनी बच्चन लखन मुशुकाने और बोले परश धरई अपमाने तो परश धनुष को सतुर्टा की दृष्क से देखा सतुर्टा की दृष्क से तोड़ा उसका विनास किया तो ऐसे सिर्व धनुष को एक तोड़ने वाले के प्रति हमारा ये विरोध क्यों नहों हमारा ये क्रोध क्यों नहों और ऐसा कहकर किये केवल सामान नवस्तु है यह शिव क बिचारेद के महिमा को शिवद्धनुस के महत् थपको कम नहीं मान सकते घता नहीं सकते इसलिए मैं इसे सुविकार नहीं ख़ता शरी महराजिया और विक्तारम पर जलोग है जड़ा विचार गरी को आई आपने यह शहत्य को दी जापन करने उसका पर भलता सब्सक्राइब अफ erाय और आसमान में होने की छेष्टा करता रहता है चाहेwork चाहे जिस से हो, धन से हो, पन से हो, वैबहों से हो, संसार में किसी से भी हो, सामने वाले से हमेशा आसमान में बनना चाहता है, लेकिन लेकिन वो बनना चाहता है, और देखार में बनना चाहता है, क्योंकि वो आसमान में है, सब के हदे में परमात्मा बैठा हुआ है, उससे प्रकत में दिखाई यह संतार कैसा है प्रमात्मा का रूप है परमात्मा समाहित है इसमें परमात्मा का एक सकार है तो यह सामान नहीं है इसलिए मैं सामान में नहीं कह रहा पिशी हो सकता है प्रेश थो हो वह सकता है तर तो अस नहीं हो सकता इस बात कोने हो जरा निक्त क्या है जैसे अपने शिक्त सब्ध धिया है आपने काँ घंश डित है समझी का सारे योग वेटिन आपकी काँ अधना थैस्ट कि 갖고 हैs सब्धिया लोग है है किसे करते हैं तो तुछ को भात ही चैसे कर项 सत्छा वाशन करना है MP2 इसमें तो इसमें तो है क्या है? प्रकास इसमें दिब्ध का है इसका जो वाहरी शुरूप आपको दिखाई दे रहा है यह दिब्ध नहीं है धनुस का वाहरी शुरूप यह दिब्ध नहीं है इसमें जो प्रकात आपको दिखाई दे रहा है यह दिब्ध है इसको हम दिब्ध कहते हैं यानि प्रकत क्या पदार्थों में जो प्रकति में ब्यापता है उसको तिप्प कहा जाता है उस तिप्प के लिए सास्त नाजाय के मृत्वावा भर्ता अजोनित्यम। सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं किस प्रकार उसको नस्ति करेंगे तो कि अच्छे दो आयंदा हो अक्रेदो असोगते वच्छा निद्य हां सब्सक्राइब करें नास्तों विच्छते भावा ना विच्छते शता असक्त की सब्सक्राइब अच्छे दो आप नहीं पर समझे देना इस वाद को जो है जो है उसका भिनास नहीं हो सकता और जो नहीं है वो है ही नहीं उसके लिए क्या सोक्मों हो प्रोद करना जो है ही नहीं जिसकी सब्सक्ते जो नहीं है जिसकी सब्सक्राइब नहीं है उसके लिए क्या सुख्मों हो करना अच्छुँ कि आपने कहा कि तय त्री उपन इसलिए यहां कह रहा है कि आनंद ब्रम्हों स्था शया भू수 मिद्लांस जऺनते आनंद जावन जीमंद की आनंद परिंत विफमिस्वन की आनंद को संपूर पराणि शाब्द करना चाहे हैं आप प्रमनिष्क महतमा इस है जिस कारण से तकारण हुआ है तो देख करके ही ज्ञानी जन बड़े आचारी महत्मा मोहीत होते हैं जो कुछ भी आपको सिखाई सुनाई पढ़ रहा है सनितार में आप पहां मैं इसको वस्क नहीं कहता अगर यह वस्क नहीं है तो क्या है फिर क्या है आप जानते हुँ जानदावी करना पड़ेगा इसके लिए तो प्रकार प्रकार के पड़ार को ऊते हैं एक भाव, एक आभाव, भाव के छैवेग होते हैं, घ्रव, गुल, कर्म, पामान, पिसेज, और समवाई, ये छैवेग हैं घ्रव के, आभाव के तीन गुल, तीन सकार का, संसरगा भाव, अन्युम्या भाव, ये सब सुना किसको रहोता हूं? जो, घ्रव, देखो, हम नहीं बोलते हैं, ठीक है, ऐची बात है, लेकिन ये क्यों सुना रहे होता हैं? तो मैं आपना उसे अज़्म एक आदित है अगर बीपक्ष की बहुं तो समध्थर नहीं होसकता लाएव समध्थर तो ने करूंगा लुँक्त आपके जोग सब्सक्राइब करने का प्रयास करूंगा और हमें आत्रों तो आभाव के तीन पतार होते हैं संसरगा भाव अन्यमना भाव अक्यंता भाव और अभाव के तीन भेग होगे प्राग्य भाव प्रधंसा भाव अक्यंता भाव तो संसार में जितनी व्ष्वोइं आपको दिखाई पर रही है जहां तक मन की देगी है जो कुछ भी दिखाई देए रहा है उनको एक संग्या दिए गई करेंगेंगों कि दौड़ा जो कुझ भी दिखाई दे रहा है जिनका हमें घ्यान हो सकता है पदार्थ का सिदांद संद्रोदे में एक लक्षा और बताया गया है वस्टुआ अभी देहें तुम पदार्च लक्षाम पदार्च सामाने लक्षाम अभी देहें तो जिनका हमको भ्यान होते हैं